हमारे प्रमुख मुद्दे ये हैं, सबसे पहले जो हमारी सरकार ने काम कराए हैं दो हज़ार सात से बारह के दौरान, उन अधूरे कार्यों को ना तो समाजवादी पार्टी की जो पूर्ण बहुमत सरकार थी करा पाई, ना बीजेपी की पूर्ण बहुमत सरकार करा पाई। आप सब लोग भली भांति जानते हैं, माननीय बहन जी ने चिल्ला में डबल पुल दिए, अवगासी में पुल दिया, दांदों में दिया, मरका में दिया, केन नदी में जो रिंग रोड बन रहा है वहां पुल दिया। आज तक किसी दोनों सरकारों ने कोई काम नहीं आगे बढ़ाया, वो अधूरे पड़े हुए हैं। जितने भी काम हमारे अधूरे हैं और तमाम काम है, मेडिकल कॉलेज के हैं, कृषि विश्वविद्यालय के, वो मैं सब पूरा कराऊंगा।
बहन कुमारी मायावती जी के निर्देश पर, आदरणीय बहन जी के निर्देश पर तिंदवारी विधानसभा से बहुजन समाज पार्टी के बहुत ही कर्मठ और जुझारू साथी, जो काफ़ी लंबे समय से बहुजन समाज पार्टी में काम कर रहे हैं, तमाम उतार चढ़ाव के बाद भी वो बहुजन समाज पार्टी के साथ डटकर खड़े हैं। तो आज बहन कुमारी मायावती जी के निर्देश पर, आदरणीय बहन जी के निर्देश पर श्री जयराम सिंह जी, जो जिला पंचायत के सदस्य रहे हैं कई बार, अभी भी सदस्य हैं, उनको तिंदवारी विधानसभा से बहुजन समाज पार्टी का प्रभारी प्रत्याशी आदरणीय बहन जी के निर्देश पर आज घोषित किया जा, जाता है। आगामी दो हज़ार बाईस में इस विधानसभा से वो बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी होंगे। इस संदर्भ में यही जानकारी देने के लिए आप मीडिया बंधुओं को यहाँ बुलाया गया था।
प्रभारी जी हमेशा जो है बसपा के टिकट बदलते रहे हैं, तो क्या जयराम सिंह का टिकट पक्का माना जाएगा?
देखिए, जयराम सिंह जी चुनाव लड़ेंगे, ये कोरी अफवाह है, कोई टिकट नहीं बदलेगा। आदरणीय बहन जी के निर्देश हैं कि हमने जो प्रत्याशी घोषित कर दिए हैं वो हमारे प्रत्याशी दो हज़ार बाईस के चुनाव में पूरी दमखम के साथ मैदान में रहेंगे।
अभी एक अतर्रा में खास रैली की गई थी, उसमें बसपा के कद्दावर नेता मिश्रा जी आए थे। वहां पर कई प्रत्याशियों का टिकट का ऐलान किया गया था, लेकिन तिंदवारी विधानसभा क्यों काट दी गई थी? अब क्या खास था कि घर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ी?
चूंकि चूंकि उस समय तिंदवारी विधानसभा के संदर्भ में हमारी आदरणीय बहन जी से बात नहीं हो पाई थी, उसके बाद हमने माननीय जयराम सिंह की जयराम सिंह जी और हम लोगों ने, सारे कार्यकर्ताओं ने, हमारे ब्रजेश जाटव, हमारे बलदेव भाई सतेन जी जिलाध्यक्ष, सारे लोग थे। जब इनकी बात रखी तब माननीय बहन जी ने हमें निर्देश दिया, तो उस समय नहीं हो पाई थी, लेकिन आज आदरणीय बहन जी के निर्देश पर ही हम यहाँ आए हैं और आप समस्त पत्रकार बंधुओं को बुलाकर हमें निर्देशित किया गया आदरणीय बहन जी ने कि मीडिया को बुलाकर और मीडिया के सामने जयराम सिंह जी की प्रत्याशी प्रभारी की घोषणा करेंगे, इसलिए आज हम लोग यहाँ हैं।
देखिए, बहुजन समाज पार्टी ने उत्तर प्रदेश में चार चार बार सरकार बनाने का काम किया है, जिसमें दो हज़ार सात से दो हज़ार बारह तक बहुजन समाज पार्टी की पूर्ण बहुमत की सरकार हुआ। देखिए, बहुजन समाज पार्टी ने उत्तर प्रदेश में चार चार बार सरकार बनाने का काम किया है, जिसमें दो हज़ार सात से दो हज़ार बारह तक बहुजन समाज पार्टी की पूर्ण बहुमत की सरकार हुआ हुई है। उस सरकार के जो कार्य थे, चाहे लॉ एंड ऑर्डर हो, चाहे विकास का कार्य हो, चाहे नौजवान बेरोजगारों को लाखों नौकरियां देने का काम हो, ये आदरणीय बहन जी की सरकार में ये काम हुए हैं। तो पूरे प्रदेश की जनता जानती है कि चाहे अखिलेश हो, चाहे योगी जी हों, इनसे उत्तर प्रदेश संभाला नहीं जाएगा। आज दबी जबान से विरोधी पक्ष के लोग भी बहन कुमारी मायावती जी की तारीफ करते हैं कि अगर इस प्रदेश को कोई संभाल सकता है, गुंडा राज से मुक्ति दिला सकता है, भ्रष्टाचार से मुक्ति दिला सकता है, तो वो एक ही नेता है, बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती जी।